बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज लेकर आई हूँ अंडा Creamy Gravy की Recipe जो कि बहुत ही रिच और बहुत डिलीशियस बनती है और हेल्दी तो है ही ये Recipe. तो चलिए फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम करेंगे अंडों को बॉयल। छः अदद अंडे लिए हैं मैंने, इनको उबाल लेंगे। दस मिनट के लिए इनको उबाल लेंगे। दस मिनट हो चुके हैं, अंडे उबल चुके हैं। इनको हमने ठंडा करने के बाद छिलका उतार कर रख लेना है साइड पर। चलते हैं Gravy बनाने की तरफ। एक पैन में डाला है मैंने two tablespoon cooking oil और उसमें हमने दो अदद प्याज़ें रफली कट करके वो डाल दी हैं और इसको हम सौते कर लेंगे, गोल्डन नहीं करना है। प्याज़ें सॉफ्ट हो चुकी थी। अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ तकरीबन पंद्रह अदद काजू, आठ से दस अदद हरी मिर्चें, लहसुन के जवे लिए हैं छः अदद और तीन से चार टुकड़े अदरक के। ये तमाम चीज़ें भी प्याज़ों के साथ थोड़ा सा फ्राई करेंगे। अब मैं इसमें शामिल करूँगी एक गिलास पानी और पानी के साथ इसको हम कवर करके तकरीबन तीन से चार मिनट पका लेंगे ताकि ये तमाम चीज़ें सॉफ्ट हो जाएं। लीड को कर देंगे कवर और चार से पाँच मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे पकने के लिए। ये देखिए पानी हाफ जो है इसका रिड्यूस हो चुका है और तमाम चीज़ें भी जो हैं सॉफ्ट हो चुकी हैं। बस अब इसको हम ठंडा करेंगे और एक मिक्सी के जार में डाल के इसका फ़ाइन पेस्ट रेडी कर लेंगे। दूसरी तरफ चलते हैं Gravy रेडी करने की तरफ। तो एक पैन में डाला है मैंने फोर टेबल स्पून cooking oil, उसमें डाला है वन टीस्पून ज़ीरा और थोड़ा सा उसको फ्राई किया। उसके बाद इसमें हमने शामिल कर दिया है रेडी किया हुआ काजू, हरी मिर्चें, लहसुन, अदरक और प्याज का पेस्ट। इसको हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। अब इसमें हम शामिल करेंगे मसाले। वन टीस्पून डाला है नमक, धनिया पाउडर डाला है हाफ टी स्पून, काली मिर्च पाउडर डाला है हाफ टी स्पून, वाइट मिर्च डाली है वन टीस्पून और लास्ट में हम डालेंगे इसमें Garam masala वन थर्ड टी स्पून। अब इन तमाम चीज़ों को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा फ्राई करेंगे। ये देखिए मसाला थोड़ा भुन चुका है। अब मैंने इसमें शामिल किया है टू टेबल स्पून दही। इसको भी साथ में मिक्स कर लेंगे और मसाले के साथ ही अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ three tablespoon fresh cream tetra pack वाली और इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। और ये देखिए बहुत ही क्रीमी सी Gravy जो है इसकी बन रही है। अब हम इस Gravy में शामिल कर देंगे उबले हुए अंडे छः अदद।
और इसको भी साथ में थोड़ा सा कर लेंगे मिक्स। और अब लीड को कवर करके थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे जब तक मसाला भी भुन जाएगा और परफेक्ट Gravy रेडी हो जाएगी। तो लीड को कर देते हैं कवर तीन से चार मिनट के लिए। फ्लेम को बिल्कुल मीडियम टू लो रखिएगा इस टाइम पे। ये देखिए तीन से चार मिनट हो चुके थे, ऑयल सेपरेट हो चुका है और Gravy हमारी बहुत ही परफेक्टली रेडी हो चुकी है। बिल्कुल मज़ेदार सी और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत ही टेस्टी लग रही है देखने में। ऊपर से मैंने डाल दी है हरी मिर्चें चॉप की हुई, फाइन चॉप की हैं। थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे इस पर। और अब इसको हम आप चाहें तो इसी तरह सर्व कर दीजिए या फिर अगर चाहें तो अंडों को जो है इस तरह से कट कर लीजिए। कट करने के बाद इसका जो है लुक बहुत अच्छा आता है, तो आप इस तरह कट करके और सर्विंग डिश में या किसी प्लेटर में आप इसे सर्व कीजिए। और ये बहुत ही rich Resturant style egg gravy की Recipe आपको बहुत पसंद आएगी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर Recipe अच्छी लगे तो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।